Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see cleanup function in our React application. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम है क्योंकि ये हमारा यूज इफेक्ट हुक का सिंटेक्स एंड इसके अंदर आप देख सकते हो कि उसके अंदर जो एक कॉल बैक फंक्शन है वो हमें रिटर्न करता है cleanup function. तो ये cleanup function क्या चीज़ है एंड इसकी हमें क्यों नीड है एंड इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, तो वो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि कल के वीडियो में एंड जो हमारा प्रीवियस वीडियो था जिसमें हमने देख लिया ये कॉल बैक फंक्शन क्या है, ये डिपेंडेंसी एरे का क्या काम है, बट ये जो cleanup function है इसका क्या काम है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है समझना, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि मैंने ऑलरेडी एक सिंपल सा इतना सा कोड लिख के रखा हुआ है आपके लिए, जिसमें कोई बड़ी बात तो है नहीं। मैंने अपना जो सब्सक्राइबर बटन है उसका लाइव सब्सक्राइबर रियल टाइम जो भी है आप कह लीजिए सब्सक्राइबर, वो मैंने बनाया हुआ है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि ये आप कैसे बना सकते हो with the help of useEffect hook and इसमें cleanup function क्यों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले या जो रोल है वो प्ले करने वाला है, ठीक है। आप देख सकते हो रियल टाइम मेरा सब्सक्राइबर काउंटर है, यहाँ पे <laughs> मिमिक कर रहा हूँ बेसिकली, एक्चुअल एपीआई के थ्रू मैंने गेट नहीं किया, बट आप देख सकते हो छः लाख सत्तर हज़ार तो हुए तो नहीं है। ओ my God, ये हो चुका है। आई I mean mean, मुझे यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा लिखना चाहिए था, बट अब हमारा नेक्स्ट टारगेट तो वन मिलियन सब्सक्राइबर गाइस। इतनी मेहनत डेली वीडियो अपलोड करो, प्लीज़ सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो जरूर कर दीजिएगा। एंड आज का वीडियो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए। सो ऑलरेडी मैंने कुछ कोड इतना लिख के रखा हुआ है, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। Once again we have our hooks, inside hook we have our useEffect hook and उसके अंदर भी we have our cleanup dot J S X code मिल जाएगा। जहाँ पे आपको करना यही है आज, ये ये जो पर्टिकुलर कोड है आज हम इसको क्रिएट करना है, कैसे हम कर सकते हैं। एक टाइमर है जो कंटिन्यूसली चलते जा रहा है, ये काउंटर आप कह सकते हो, ठीक है। सो वंस अगेन आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत क्लियरली मैंने सिंपल एक काउंट बनाई हुई है यहाँ पे एंड यहाँ पे मैंने काउंट ले ली। अब उसको कंटिन्यूसली मुझे दिखाना है, बट फिलहाल अभी मुझे कैसा दिख रहा है वो तो देखना पड़ेगा। तो क्लीन अप यहाँ पे चलता हूँ, क्लीन अप एंटर हिट। अब ये जो चैलेंज इसको मैं हटा रहा हूँ, ठीक है। Let's see अभी फिलहाल क्या लगा, ओ my God, सी हमें कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है। अब मुझे इसको कंटिन्यूसली चलाना है, तो आपके माइंड में आ रहा होगा क्यों ना मैं setInterval यूज़ करता हूँ, जो कि ऑब्वियसली वही यूज़ करना पड़ेगा, है ना। setInterval में हम चलते हैं कुछ इस तरीके से एंड यहाँ पे आपको टाइम देना होता है लाइक वन थाउजेंड मिली सेकेंड, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ है जो अगर आपको याद हो तो थापा टू do, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने आपको दिखाई भी था, यहाँ पे जो टाइमर आ रहा है बेसिकली यहाँ पे मेरा ये जो टाइम चलते जा रहा है उस पर भी तो मैंने यही सेम चीज़ यूज़ किया था ना, तो यहाँ पे भी तो वही करूँगा। ये जो मेरा सेट काउंट है इसमें मेरी ये जो काउंट की वैल्यू है प्लस वन, ठीक है। Obviously after every one thousand millisecond, मतलब एक सेकेंड के बाद इसकी वैल्यू को वो एक से अपडेट कर देगा। बस यही मुझे चाहिए, एक देखो, दो देखो क्या होता है ये, चार, अब समझ रहे हो कुछ तो अटपटा सा हो रहा है, ये अजीब सा हो रहा है। एंड फॉर सम रीज़न फिलहाल ये अभी इस तरीके से देखो आपका ये काम कर रहा है, ठीक है। But let me tell you one thing, बहुत बार ये अच्छे से काम नहीं करता है एंड फिलहाल बस किसी रीजन से अभी ये काम कर रहा है। एल्स ये आप खुद देख सकते हो गाइस क्या हो गया, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, गया, खत्म, खत्म, गया, गया ये। तो आ, समझे, इतना इजी नहीं है रिएक्ट में डायरेक्टली setInterval, क्योंकि जावास्क्रिप्ट में तो हम यही करते थे, लगा होगा ना बहुत ही ज़्यादा सिंपल था ये, बट रियलिटी देख लिया आपने, देखो क्या हो गया ये। चलो भाई रुक जा, देख लिया क्या होता है, ठीक है। अब एक और चीज़ हम ये कर सकते थे यहाँ पे, कभी भी आप डायरेक्टली ऐसे डायरेक्ट काउंट के साथ भी मत करो, we have a call back function जहाँ पे प्रीवियस वैल्यू जो था अपडेटेड वो मुझे मिलता है, उसके, उसको लेके मैं इस तरीके से खेल सकता हूँ, ठीक है। एंड लेट्स सी, इसको भी अगर हम ट्राई करके देख लेते हैं, ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, अलग दुनिया, अपनी अलग दुनिया में जा रहा है ये। ओ my God, रहने दो इसको, गोली मारो फिलहाल, इसको हटाते। तो आप समझ रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या हो रहा है, नहीं हो पा रहा है। तो ये setInterval if you remember, so guys अगर आपको याद हो, ये मेरी वो पीपीटी है जो मैंने आपको मेरे वर्ल्ड बेस्ट जावास्क्रिप्ट कोर्स में दिखाया था, ठीक है। सो गाइस अभी जो पीपीटी दिखाई दे रही है, ये मेरा वर्ल्ड बेस्ट जावास्क्रिप्ट कोर्स का पीपीटी, जहां मैंने आपको event loop बहुत डिटेल में समझाया था। अगर आप साइड में एक कोड देखोगे, यहाँ पे एक कोड है, जब हम सेट टाइम आउट का यूज़ कर रहे होते हैं तब क्या सीन होता है, तब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, ध्यान से देखना। फर्स्ट फंक्शन चला, उसका कंसोल डॉट लॉग आया, खत्म, एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट उसका खत्म हो गया। सेकंड फंक्शन चला, उसके अंदर कंसोल डॉट लॉग चला, आउटपुट आया, खत्म। But the moment set time out आता है तब वो जो सेट टाइम आउट है ना गाइस, वो उसी समय खत्म नहीं होता है, या वो जब तक तीन सेकंड हो जाए कोड हमारा रुकता नहीं है। वो जो हमारा सेट टाइम आउट है वो किसके अंदर आता है, वेब एपीआई के अंदर आता है, जिसमें we have this timers, we have this DOM, Ajax, fetch API and other asynchronous operation जो है वो इस वेब एपीआई के अंदर होते हैं। एंड वहाँ पे वो अपना बारी का वेट कर रहे होते हैं आराम से, चलो तीन सेकंड का टाइम दिया, कोई नहीं, ये मेरा घर है, यहाँ पे हम चिल करेंगे, समझ रहे हो ना। तो उस तरीके से ये जब हुआ ख़त्म, अब वो थर्ड फंक्शन को कॉल करेगा एंड थर्ड फंक्शन में जो उसका कंसोल डॉट लॉग था उसको कॉल किया, खत्म, थर्ड फंक्शन खत्म, वापस सेकंड फंक्शन खत्म, फर्स्ट फंक्शन खत्म। लेकिन तीन सेकंड बाद तो अब इसका काम हुआ होगा, तो तीन सेकंड में वहाँ से वो हमारे कॉल बैक क्यू में आता है एंड देखता है क्या ग्लोबल एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट में बेसिकली हमारे जो कॉल स्टैक है कुछ वैल्यू अभी भी है या नहीं। अगर एम्प्टी है तब हमारा event loop का काम है कॉल बैक क्यू में जो भी होगा उसको इस कॉल स्टैक पे जाके रख देना ताकि दिखा सके हम, तब जाके वो टाइमर हमें दिखता है। आफ्टर थ्री सेकेंड्स वो जो भी होगा फन टू इज स्टार्टिंग वाला जो भी कोड है वो हमें मिलता है। तो ये जो पार्ट है ये मैंने गाइस अपने वर्ल्ड बेस्ट, अगर मैं आपको बताऊं तो मेरा ही, ओ my गॉड क्या हो रहा है, ये जो हमारा वर्ल्ड बेस्ट जावास्क्रिप्ट का कोर्स है बेसिकली एडवांस पार्ट, उस पर मैंने आपको एक्सप्लेन किए। आप चेक, चेकआउट कीजिए, आपको पता चल जाएगा भाई कितना इंपॉर्टेंट था वो, ठीक है। तो वही हो रहा है यहाँ पे, हम रिएक्ट में डायरेक्टली वो टैकल नहीं कर सकते।
तो इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ फिलहाल के लिए, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँ, ये एक एक्सटर्नल एपीआई है एंड जब भी आप कोई एक्सटर्नल सोर्स या एक्सटर्नल डेटा के साथ डील करते हो इन रिएक्ट, हमें यूज इफेक्ट हुक चाहिए, है ना। तो एक काम करते हैं, जो कोड है as it is use effect hook के अंदर मैं रखने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे array dependency cleanup function अभी मैं यूज नहीं कर रहा, इसको एज इट इज़ मैं यहाँ पे रखने वाला हूँ। बिलीव मी ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो इतना अगर मैं करके देखता हूँ, यहाँ पे मैं चलता हूँ, एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है। क्या होता है, लेट्स चेक इट आउट. तो आ, देखा आपने गाइस क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ये चल तो अच्छे से रहा है, बट एक प्रॉब्लम आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, even after using use effect, देखो अब वो दो से इंक्रीमेंट हो रहा है। तो ये दो से क्यों हो रहा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड जब मैं फर्स्ट टाइम कर रहा था तो बिलीव मी गाइस, मेरी तो लाइक मैं पूछूँ तो पूछूँ किससे यार, समझ रहे हो ना, मैं पूछूँ तो पूछूँ किससे। तो मैंने बहुत रिसर्च की एंड वो एक सिंपल चीज़ मैं आपको बताता हूँ क्या हो रहा है यहाँ पे। अब जब आप इस तरीके से काम कर रहे हो ना, एक चीज़ नोटिस करो, व्हाट इज़ दिस, ये आपका एक डिपेंडेंसी एरे है। डिपेंडेंसी एरे का होने का मतलब ये कि मेरा ये जो यूज इफेक्ट हुक है, ये सिर्फ और सिर्फ जब कंपोनेंट माउंट होता है या जब फर्स्ट टाइम हमारा कंपोनेंट ये कॉल होता है या रेंडर होता है, तभी ये यूज इफेक्ट हुक चलता है। एक बार ये यूज इफेक्ट हुक चल गया, उसके बाद चाहे दुनिया कहीं भी चले जाए, ये काम नहीं करता, ये नहीं चलता है। बट फिर भी जो मेरा ये जो setInterval था वो तो सेट हो गया मेरे वेब एपीआईज पे, याद है मैंने अभी आपको event loop में दिखाया था, वहाँ पे वो अपने इंतजार की बारी कर रहा है, ठीक है भाई कब मेरा ये 1000 सेकेंड कंप्लीट होगा, मैं सेट काउंट की ये जो वैल्यू है उसको अपडेट कर दूंगा। एंड द मोमेंट ये अपडेट होता है, ये काउंट की वैल्यू को अपडेट कर देता है, एंड काउंट की वैल्यू अपडेट हुई मतलब कंपोनेंट वापस री रेंडर हो गया। बट जब वो वापस री रेंडर हुआ, ये ध्यान से देखना, जब वो वापस री रेंडर हुआ तब मेरा ये यूज इफेक्ट हुक नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ बना है फर्स्ट टाइम चलने के लिए, क्योंकि मेरे एरे डिपेंडेंसी बिल्कुल एम्प्टी है, सेकेंड टाइम में ये नहीं चलता। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि वो चल कैसे रहा है, फिर भी मुझे मेरा जो काउंटर का वैल्यू वो तो इंक्रीमेंट हो रहा है लेकिन दो से हो रहा है। तो उसके पीछे का सिंपल रीजन है क्लोजर, जहाँ पे भले ही पेरेंट अब हमारे एग्जीक्यूशन कॉन्टेक्स्ट से बाहर हो चुका है, बट स्टिल चाइल्ड के अंदर जो ये भी वेरिएबल है उसके पास पावर है कि अपने पेरेंट का जो भी डेटा था वो मेमोरी में कहीं तो स्टोर हुआ होगा, वहाँ से उसको गेट करने की कोशिश करता है। बट हमारे केस में हो ये रहा है कि सेट काउंट हम जब ये प्रीवियस वैल्यू पास कर रहे हैं उसको ना एग्जैक्टली काउंट की वैल्यू नहीं मिल रही है, उसको एक स्टेल वैल्यू मिल रहा है एंड वो उसको एज्यूम कर रहा है कि ये काउंट की एक्चुअल वैल्यू है, एंड इस हमारे केस में वो टू हो रहा है जबकि हमें एक चाहिए था यहाँ पे, समझ रहे हो। तो कुछ वैसा सीन है एकदम डीप में भी आप चाहो तो जा सकते हो, बट ऊपर से मैंने आपको एक्सप्लेन कर दी है। तो प्रॉब्लम बस ये है यहाँ पे मतलब प्रॉपर जो वैल्यू मिलना चाहिए था काउंट का, एक्चुअल अपडेटेड करंट वैल्यू यहाँ पे नहीं मिलता है। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, क्योंकि बिहाइंड द सीन चलते जा रहा है। तो हम चाहेंगे कि इसको एकदम एग्जैक्ट वैल्यू मिले, भले ही यूज इफेक्ट आपका सेकेंड टाइम चले ना चले। तो हम क्या करेंगे, setInterval तो एवरी टाइम अपडेट हो रहा है वन सेकेंड में, है ना। तो मैं ये क्या करूँगा कि जो मेरे प्रीवियस डेटा है setInterval के, उसको मैं क्लीन कर दूंगा, समझ रहे हो। तो इससे होगा ये कि जो एक्चुअल वैल्यू है वो एवरी टाइम जो नया अपडेटेड वैल्यू है वो इसको मिलने वाला है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, याद है हम हमेशा ये करते हैं ना, इंटरवल को हमें रोकना पड़ता है यार, क्लियर करना पड़ता है इंटरवल। तो कॉन्स्ट टाइमर या इंटरवल आप रख देते, एंड आप if you remember we have this clear interval बनाए भी है ये, देखो ना टाइमर इस तरीके से, ठीक है। बट इसको मुझे क्लीन अप फंक्शन के अंदर रखना है, रिटर्न एंड then एक कॉल बैक फंक्शन में आपको पास कर देना इस तरीके से, सिंपल। ये एक लाइन ऑफ कोड अगर आप लिखते हो एंड रिफ्रेश करते हो, so three two one and boom guys, ये देखो अब मेरा ये काम कर रहा है। एंड यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको समझना ज़रूरी है। एंड मैं आशा करता हूँ कि मैंने जितना एटलीस्ट आपको समझाया आपको उतना पता चल गया होगा। अगर आप क्लीन अप फंक्शन यूज़ नहीं करते हो तो ये कुछ भी अटपटा अपना जो स्टेल वैल्यू वो दे रहा है, क्योंकि यूज इफेक्ट सेकेंड टाइम तो कॉल होगा ही नहीं। इट जस्ट हमारे ये वेब एपीआई में होल्ड होता है एक सेकेंड के लिए, एंड जब वापस से इसको अपडेट करने की कोशिश करता है इसको वो वैल्यू मिल ही नहीं रहा है करंट अपडेटेड, बिकॉज हर टाइम एक नया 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 डेटा डेटा आता जा रहा है एंड वो अपने आप से एज्यूम कर ले रहा है चलो ये इसकी वैल्यू कर देता हूँ अपडेट। फिलहाल मुझे तो दो से हुआ, क्या पता आपके सिस्टम में आपको कितने से दिखाई दे, बट द मोमेंट आप जो हमारा इसका डेटा हमें मिलता पुराना उसको आप क्लीन कर देते हो तो एवरी टाइम जब भी डेटा फेच करेगा तो करंट अपडेटेड काउंट की वैल्यू को वो फेच करेगा, क्योंकि नो मैटर व्हाट हर एक सेकेंड में वो सेट काउंट को तो कॉल कर ही रहा है एंड हम यहाँ पे वैल्यू को अपडेट कर रहे हैं। तो वैल्यू अपडेट करना मतलब इसकी वैल्यू अपडेट होना, इसकी वैल्यू अपडेट होना मतलब वापस से ये फंक्शन चलना, एंड जब तक ये फंक्शन वापस चलता तब तक हमें क्लीन अप कर चुके होते हैं। मतलब अब मेरा प्रीवियस डेटा यहाँ पे नहीं है, प्रीवियस डेटा अब यहाँ से लेना देना नहीं है। अब क्या होगा, जब वापस ये आफ्टर वन सेकेंड चलेगा तो पहले जब ये चला होगा उसका वो तो अब हम क्लीन कर चुके हैं, तो जब वापस से सेट काउंट में ये प्रीवियस करने जाएगा, प्रीवियस की वैल्यू को गेट करने जाएगा, तो उसको अब ये एक्चुअल काउंट की वैल्यू मिलेगी अगर आप ये लिखते हो तो। <laughs> आई नो गाइस, ये टॉपिक लिटिल बिट थोड़ा सा समझने में मुश्किल है, बट uh, मैं आशा करता हूँ मैंने जो आपको ये समझाया आपको पता चला होगा।
प्लीज़ आप भी इसको थोड़ा और डेप्थ में जाइए और सोचिए। एंड ये जो एक वीडियो अभी आपको दिखाई दे रहा है इसको भी एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। आज से 3-4 साल पता नहीं कब मैंने अपलोड की थी, बट इसमें भी बहुत अच्छी तरीके से मैंने आपको cleanup function बताया, उसको भी एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। तो आपको डबल डबल एग्जाम्पल आपको मिल गए। देखो एक तो 2024 का भी और एक उस समय जो मैंने आपको के साथ शेयर किया था। इन दोनों वीडियो को आप 2-3 बार देखिए, आपको पूरा आइडिया आ जाएगा एक्चुअल में क्या हो रहा है। एंड ये चीज़ समझना जरूरी है कि सेकेंड टाइम आपका यूज इफेक्ट हुक नहीं चल रहा है, बट फिर भी इसको डेटा मिल रहा है because of closure, and after every 1 second वो कॉल हो रहा है। एंड हमने जो कॉल होता तो डेटा कहीं ना कहीं तो स्टोर हो रहा है ना मेमोरी में, तो वो जो memory leaks है वो हमें नहीं चाहिए, फालतू का जगह स्टोर नहीं करना है। द मोमेंट ये कॉल हुआ, इसने इसकी वैल्यू को अपडेट कर दी, फट से उसको मैं रिमूव कर दे रहा हूँ, मेरे मेमोरी से रिमूव कर दे रहा हूँ। तो वापस जब ये चलेगा, इसकी वैल्यू जो है प्रीवियस वाली वो हमारा करंट वैल्यू लेगा, क्योंकि मैं ऑलरेडी क्लीन कर चुका हूँ उसको, समझ रहे हो, मेरे मेमोरी से। तो कुछ ये इस तरीके से काम करता है एंड आई होप आप समझ गए होंगे। एंड एक यूज़ केस मैंने आपको बताया कि क्यों ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो, आ, बिलीव मी गाइस, जो मैंने थोड़ी देर पहले बताया वो वीडियो, उसको भी एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। उस पर तो मैंने कंसोल पे एक लाइव एग्जाम्पल करके भी बताया था। बट या आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड, uh, गाइस फाइनली कल से अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप एक्चुअल में पोकेमॉन एपीआई वाला जो प्रोजेक्ट उस पर काम शुरू कर सकते हो, है ना, बहुत ही ज़्यादा ऑसम। सो या गाइस दिस इज इट। आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। पसंद आया प्लीज़ लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ भर भर के share. And next target is 1 million subscriber. अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा। मिलता हूँ कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.